अच्छे दिन, अच्छे दिन, वाह।
जी हाँ दोस्तों, आपको बता देना चाहते हैं कि भारत के अच्छे दिन अब आ गए हैं और आज भारत ने एक बार फिर china को दी है मात उन्हीं के बनाए हुए खेल में। जी हाँ दोस्तों, भारत ने एक बार फिर china को हरा दिया है और इस बार जो हमने china को जिस गेम में हराया है उसका नाम है coronavirus. वैसे तो coronavirus पूरे विश्व भर में फैल गया है, तकरीबन 200 से ज़्यादा देशों में coronavirus फैल गया है, पर भारत के लिए ये बहुत ही ज़रूरी है कि कैसे भारत अपने health system के साथ साथ coronavirus को हरा सकता है, बट ऐसा नहीं हुआ है और हमने दे दी है china को मात इस खेल में। और अब हम आगे निकल गए हैं, चौरासी हज़ार से ज़्यादा केसेस 16 मई को India में हो चुके हैं और 16 मई का दिन हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि आज से छः साल पहले 16 मई को ही भारत के जो डेमोक्रेटिक system में एक बहुत बड़ी जीत हुई थी एनडीए की, जिसमें उन्होंने लगभग 330 से ज़्यादा सीटें जीतकर भारत में एक नई क्रांति लाए थे और लोगों से वादा किया था कि अच्छे दिन अब भारत में आने वाले हैं और अच्छे दिन आ भी चुके हैं क्योंकि china को हराने में हमने लिए हैं सिर्फ 106 दिन और हमने मात दे दी है china को। और दोस्तों आपको बता देना चाहते हैं कि 16 मई को सिर्फ china का ही रिकॉर्ड नहीं टूटा, भारत में और भी बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड टूटे क्योंकि वो भारत का 16 मई वाला दिन बना था भारत का सबसे ज़्यादा coronavirus केसेस वाला दिन, जिस दिन हमने रिपोर्ट किए थे लगभग 4500 केसेस एक ही दिन में। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो रिकवर्ड हमने लोग जो ठीक करे coronavirus से वो तकरीबन 3600 थे। तो हमने जितने केसेस आए हैं वो भी टॉप पे थे और जितने हमने रिकवर करे वो भी टॉप पे थे। और इसमें सबसे दिलचस्प जो देखने वाली बात है वो ये है कि सबसे ज़्यादा जो इम्पैक्ट रहा 16 मई को वो देखने वाला था गुजरात का, जिन्होंने पहली बार रजिस्टर करे 1000 केसेस और उसमें मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन हर बार की तरह रहा तकरीबन 970 केसेस का अहमदाबाद से। और दोस्तों अगर हम आगे देखें तो सिर्फ यही रिकॉर्ड नहीं टूटा, गुजरात ने पहली बार हज़ार केसेस क्रॉस किए coronavirus के सिर्फ 24 घंटे के अंदर। और अब आपको दिखाते हैं कि नेक्स्ट जो सबसे बड़ा था वो दिल्ली का, तो आप जानते ही हैं दोस्तों कि दिल्ली तकरीबन पिछले कुछ दिनों से लगातार 400 में केसेस रजिस्टर करना है। और देखने वाला सबसे बड़ा रिकॉर्ड जो मिला वो देखने को मिला तमिलनाडु से, जिन्होंने लगभग 940 लोगों को ठीक कर दिया coronavirus से एक ही दिन में, जो अभी तक की सबसे बड़ी रिकवरी थी तमिलनाडु के लिए। इसमें सबसे ज़्यादा जो भागीदारी रही तकरीबन 420 केसेस की वो रही चेन्नई से। चेन्नई अभी तक का तकरीबन 6000 से ज़्यादा केसेस ला चुका है। और इसके बाद जो सबसे बड़ा देखने वाला जो चेंज हमें इसके अंदर मिला वो मिला हमें पंजाब से, जिन्होंने तकरीबन नौ के करीब केसेस को रिकवर किया एक ही दिन में। और आपको बता देना चाहते हैं तकरीबन 1946 केस ही हैं अभी तक पंजाब में, और उन्होंने उसमें से नौ सौ बावन केसेस को एक ही दिन में रिकवर करके बहुत बड़ा रिकॉर्ड बनाया। तो 16 मई के दिन बहुत ज़्यादा बड़े रिकॉर्ड बने। पंजाब में जो सबसे बड़ा कंट्रीब्यूशन था वो था अमृतसर का, तकरीबन दो सौ इकसठ लोग वहाँ से ठीक होके गए। तो ये कुछ रिकॉर्ड्स हैं जो हम, हमने 16 मई के दिन बनाए भारत ने। और आपको बता दें कि काफ़ी सारे स्टेट्स हैं जो कोरोना फ्री हो चुके हैं, और कुछ स्टेट ऐसे भी हैं जो पहले कोरोना फ्री हो चुके थे बट उनमें दोबारा केसेस आ गया, जैसे कि गोवा। गोवा का अगर आप देखें तो सात केसेस पहले गोवा में थे और गोवा एक coronavirus free state declare कर दिया गया था। ऐसा ही एक और एग्जाम्पल है त्रिपुरा का, जहां पे केसेस ऑलमोस्ट निल हो गए थे और उन्होंने अपने को coronavirus फ्री भी कर दिया था, बट एक डिफेंस के कैंप से हमें काफ़ी सारे केसेस मिले। उसके बाद तकरीबन यहाँ 167 केसेस हमने त्रिपुरा में रिपोर्ट करे। तो ये था हमारा ओवरऑल जो एनालिसिस था ऑन coronavirus, जो था सिक्सटीन्थ मई का। तो दोस्तों 16 मई के दिन भारत ने तोड़े बहुत रिकॉर्ड। अब देखते हैं आने वाले दिनों में कैसा इम्पैक्ट रहता है coronavirus का भारत में। हम तकरीबन अब करीब आ चुके हैं एक लाख केसेस के, और अगर हम पूरे विश्व की बात करें तो हम एक्टिव केसेस के मामले में अभी एट्थ पोजीशन पर हैं और काफ़ी सारे डेवलपिंग नेशन अभी भी हमसे आगे हैं, बट भारत का health system अगर हम उनसे कंपेयर करें तो काफ़ी बुरी हालत में है। तो आइए देखना होगा कि कैसे एक लाख केसेस के साथ हम लोग coronavirus में और आगे जाते हैं। अभी भी हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि भारत में अभी भी सब चंगा सी, तो वो अपनी तरफ से क्या एक्शन लेते हैं वो देखने वाली बात होगी अब आने वाले दिनों में। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बने रहिए और भी न्यूज़ के लिए। अब हम शुरू करने वाले हैं अपने नए न्यूज़ की कड़ी, जिसमें हम डेली देखेंगे कि क्या-क्या कंटेंट कवर होता है डेली न्यूज़पेपर में और क्या चीज़ें हैं जो हमसे छुपी रह जाती हैं। तो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, लाइक कीजिए हमारी इस वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद।
आप जरा मुझे बताइए, आज का दिन कैसा लग रहा है?